तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो swallowed star के next in novel series के एपिसोड नंबर 69 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng के पास दो ही रास्ते होते हैं, या तो बबाता को मास्टर मानकर अपना टीचर मानना था, या फिर अपने मास्टर की सीक्रेट को राज रखने के लिए Luo Feng को मरना पड़ता। अब Luo Feng मास्टर की ओर देखता है और Luo Feng के दिल में यूनमू प्लैनेट के मास्टर के लिए पहले से ही रिस्पेक्ट थी। और अब Luo Feng बबाता से पूछता है कि मैं अपने मास्टर को कैसे रिस्पेक्ट शो कर सकता हूँ। अब इसे सुनकर बबाता खुश हो जाता है और कहता है कि मास्टर सिर्फ अपने करीबी को ही अपना स्टूडेंट बनाते थे, लेकिन अब जबकि हमारे मास्टर हमारे बीच नहीं रहे और यूनमू प्लैनेट भी अब ख़त्म हो चुका है, तो ये और भी आसान हो जाता है। और तुम्हें मेरे मास्टर को अपना टीचर बनाने के लिए मेरे मास्टर के सामने आठ बार झुकना होगा। अब Luo Feng उस कॉफिन के सामने जाता है और वहाँ पर आठ बार अपना सर झुकाता है। अब फिर बबाता कहता है कि तुम मास्टर के फिफ्थ डिसिपल हो और उनके इकलौते जिंदा डिसिपल। अब Luo Feng के दिमाग में एक क्वेश्चन था कि आखिर यूनमो प्लैनेट के मास्टर और उनके डिसिपल यहाँ तक कि पूरे प्लैनेट तबाह हो गई, आखिर वो एनिमी कितना ही ज़्यादा पावरफुल होगा। अब बबाता Luo Feng से कहता है कि अब जैसा कि मास्टर डेड है तो उनके जगह मैं तुम्हें सिखाऊंगा, और मेरे मास्टर ने मरने से पहले मुझे सब कुछ दे दिया था, मैं तुम्हें उन सबको सिखा दूंगा। अब Luo Feng बिल्कुल भी चिंता नहीं कर रहा होता है। अब बबाता सबसे पहले Luo Feng को एक स्टोरेज रिंग देता है और वो स्पैशियल स्टोरेज सिल्वर कलर की होती है। अब Luo Feng को वो एक आम सा रिंग दिख रहा होता है। अब बबाता स्माइल करते हुए कहता है कि ये स्पार्शियल रिंग किसी भी शेप का हो सकता है, लेकिन इसे बनाने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और ये इस यूनिवर्स में बहुत लग्जरी आइटम है और ये एक ट्रेजर से कम नहीं। और वो उस स्पार्शियल लिंक की खासियत के बारे में बताता है कि ये तुम्हारे स्किन के अंदर भी चला जाता है, जिससे कि कोई भी नहीं जान सकता कि तुम्हारे पास ये रिंग है। अब Luo Feng उसे अपने मिडल फिंगर में डाल लेता है और वो Luo Feng के स्किन के अंदर चला जाता है और पूरी तरीके से गायब हो जाता है। अब बबाता Luo Feng को अपने स्पिरिचुअल एनर्जी को उस रिंग में डालने को बोलता है ताकि वो हमेशा उसके साथ ही रहे।
और ये प्रोसेस परमानेंटली है और जब चाहे Luo Feng अपने उस रिंग को यूज कर सकता है। अब Luo Feng बड़ी हैरानी से पूछता है कि ये स्पिरिचुअल इम्प्रिंट क्या होता है। अब ये सुनकर बबाता बहुत गुस्सा हो जाता है और कहता है कि सबकी अपनी अलग-अलग सोल होती है और बस तुम्हें करना है तो अपने सोल के स्पिरिचुअल एनर्जी को उसमें प्रिंट करना है ताकि तुम उसे यूज कर सको। अब इतना सुनकर Luo Feng ऐसा ही करता है, जिसके कारण रिंग में थोड़ा सा बदलाव आ जाता है और Luo Feng महसूस होता है कि वो रिंग उसके हाथ से जुड़ चुका है। और जब वो उस रिंग का साइज देखता है तो वो 100 मीटर लंबी थी। अब बबाता Luo Feng को बताता है कि रिंग 612 मीटर लंबा, 521 मीटर चौड़ा और 108 मीटर लंबा था। और ये सब बताते हुए बबाता गर्व कर रहा होता है कि Luo Feng इसे सुनकर शौक जरूर हो गया होगा, लेकिन Luo Feng नॉर्मल था। अब बबाता ये देखकर निराश हो जाता है क्योंकि उसे Luo Feng से इस तरह के रिएक्शन का अनुमान नहीं था और वो सोच रहा था कि Luo Feng इसे जानकर बहुत ज़्यादा शौक हुआ होगा। और वो Luo Feng से कहता है कि क्या तुम्हें ये भी नहीं पता है कि इस यूनिवर्स में एक खाली जगह बनाना कितना ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर इस यूनिवर्स के वॉरियर ने तुम्हें इस रिंग के बारे में जाना तो तुम मारे जाओगे, इसलिए तुम्हें इसके बारे में किसी को नहीं बताना है। अब Luo Feng अपने एक्सप्रेशन को छिपा रहा होता है, लेकिन वो अंदर ही अंदर शौक हो रहा होता है क्योंकि वो जानता था कि स्पेस में कट करके इतनी बड़ी जगह बनाना इतना भी आसान काम नहीं है। अब बबाता Luo Feng को चलने के लिए बोलता है और वो अपने मास्टर और वो अपने मास्टर की ओर देखकर बोलता है कि मैंने आपके डिस्पल को खोज लिया है, अब मैं ये सब हैंडल कर लूँगा और आपके डिस्पल को इतना आगे पहुंचाऊंगा कि यूनमो प्लैनेट के नाम फिर से जागरूक हो जाएंगे। और वो उसके बाद उस कॉफिन को ग्राउंड में सील कर देता है। अब बबाता आगे आगे चलता है और Luo Feng पीछे पीछे जा रहा होता है और Luo Feng उसी केबिन में पहुंच जाता है जिसमें कि उसने सारे डेड बॉडीज को देखा था। अब यहाँ पे बबाता उन सारे डेड बॉडीज के बारे में बता रहा होता है। अब फिर बबाता उन शिप पे मारे हुए मुक्कों की ओर इशारा करते हुए कहता है कि जो तुम ये निशान देख रहे हो वो एक अनडाइंग बीइंग्स के हैं और अगर इस शिप की बात की जाए तो ये मेरे मास्टर की मेहनत है। अगर तुम्हारे इस पूरे प्लानिट को भी बेच दिया जाए तो भी इसका आधा नहीं हो पाएगा। और वो Luo Feng से उस मेटल के टुकड़े के बारे में पूछता है जो उसे मिला था, तो Luo Feng हाँ कहता है। अब बबाता कहता है कि वो टुकड़ा इस शिप का ही है, जब धरती पर क्रैश हो रहा था तब ये टूटकर नीचे गिर चुका था और ये मत समझना कि ये प्लैनेट से टकराने पे हुआ था। अगर ये शिप किसी भी और बड़े प्लैनेट से टकराता तो इस शिप का बाल भी बाका नहीं होने वाला था। इसे बेहद ताकतवर एनिमी ने किया था और इसी कारण वो टुकड़ा नीचे गिरा था।
अब Luo Feng भी हैरान होता है कि एक शिप का टुकड़ा इतना शार्प कैसे हो सकता है। अब फिर बबाता कहता है कि चलो मैं तुम्हें इस पूरे शिप को दिखाता हूँ, और वो वहाँ पर एक थ्री डी प्रोजेक्शन ले आता है उस पूरे शिप के मॉडल का, और वो Luo Feng के इस मेटल के बारे में बताता है कि ये मीटियोरॉइड जोन को भी काट सकता है, यहाँ तक कि एक अनडाइंग बीइंग्स को भी ये इसे तोड़ने में मुश्किल आएगी। अब Luo Feng समझ जाता है कि वो शिप का टुकड़ा है। फैंग को लगा था कि ये कोई नाइफ है। बबाता कहता है कि ये शिप पूरी तरह से डैमेज हुई है, इसलिए मैं यहाँ पे अटक चुका हूँ। Luo Feng को वो पीस रखने को बोलता है, कहता है कि मैं इसे फ्यूचर में तुम्हें यूज करने के लिए सिखाऊंगा और ये तुम्हारे सोरिंग शटल से भी कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब Luo Feng बबाता से पूछता है कि इस टुकड़े को भी अलग से इस्तेमाल किया जा सकता है, तो बबाता कहता है कि हाँ, वैसे भी तुम्हारी अर्थ की ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा वीक है और बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, जिसके कारण तुम इस पीस को उतने अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। फैंग से कहता है कि अब तुम्हें मास्टर की इनहेरिटेंस मिल गई है, तो तुम उन मोइन क्रिस्टल को भी रख सकते हो जो तुम्हें मिले थे। अब मोइन क्रिस्टल के बारे में सुनकर Luo Feng उसका इस्तेमाल के बारे में पूछता है, मोइन क्रिस्टल का यूजेस क्या है। आता बताता है कि वो एक ट्रेनिंग डिवाइस है और वो मॉन्स्टर या फिर प्लांट्स को ग्रो होने में मदद करता है और ये और भी कई यूजेस है। अब तुम एक मोइन क्रिस्टल की मदद से एक स्टूडेंट जो कि लेवल 9 पे हो उसे एक ही महीने की ट्रेनिंग में स्टार ट्रेवल, ट्रेवल लेवल तक ले आ सकते हो। और जैसा कि तुमने मोइन वांस को देखा है जो कि होंग के पास है, वो उसे अपने मोइन वांस को खिलाकर ग्रो कर सकता है और उसे और भी ज़्यादा स्ट्रांग बना सकता है। Luo Feng को सलाह देता है कि तुम्हें यूनिवर्स की एनर्जी से कुछ नहीं मिलेगा, अब से तुम्हें मोइन क्रिस्टल्स को ही खुद से ट्रेन करना होगा और उसे ही एब्जॉर्ब करना होगा, और मेरे पास अभी बहुत हैं। और अब बाबा की बात सुनकर Luo Feng को ये अंदाज़ा हो जाता है कि बबाता बहुत ही रिच है। अब फिर बबाता Luo Feng से बोलता है कि तुम्हें अपने एम को बहुत बड़ा करना होगा, तुम्हें इस धरती का ग्रेट वॉरियर ही नहीं बल्कि इस यूनिवर्स का भी ग्रेट वॉरियर बनना है। बबाता Luo Feng से कहता है कि तुम उन क्रिस्टल से खुद को ट्रेन करना, और अगर डिफेंड की बात हुई तो मेरे मास्टर ने तुम्हारे लिए ब्लैक गॉड आर्मर छोड़ा था, लेकिन जबकि तुम्हारे पास पहले से ही एक ब्लैक गॉड आर्मर है तो आपकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। और अब वो Luo Feng को भी मोइन वाइन्स की तरह एक क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन देता है और ये बाता कहता है कि ये वाइन तुम्हें हर वक्त प्रोटेक्ट करेगा।
अब Luo Feng cloud contact wines को होंग और थंडर गॉड की बातों से सुन रखा था और वो कहता है कि क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन इस यूनिवर्स के मोस्ट पावरफुल वाइन्स में से आते हैं और ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं और इनकी कल्टीवेशन जैसे जैसे बढ़ती है ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग होते जाते हैं और ये ट्रेजर्स को भी एब्जॉर्ब करते हैं और अगर इसे अर्थ पे छोड़ा जाए तो ये लगभग स्टार ट्रेवल लेवल सेवन या एट तक ही जा पाएगा। लेकिन अगर इसे ढेर सारे मोइन क्रिस्टल खिला दिए जाएं तो ये यूनिवर्सल लेवल तक भी जा सकता है। और मेरे मास्टर ने अपना ज़्यादा टाइम इसी में ही दे दिया था, तब जाके वो एक अनडाइंग बैंक्स बन पाए थे। अब Luo Feng बबाता से पूछता है कि हमारे पास जितने मोइन क्रिस्टल हैं क्या उनके मदद से ये यूनिवर्सल लेवल तक जा सकता है। बबाता कहता है कि तुम दिन में सपना देख रहे हो, यूनिवर्सल लेवल तक जाने के लिए अनगिनत मोइन क्रिस्टल लगेंगे और जितने तुम्हारे पास अभी है उससे तुम स्टार लेवल तक ही पहुंच पाओगे और जब समय आएगा तो मैं तुम्हें इसे कल्टीवेशन करने का और भी तरीका बताऊंगा जिससे कि तुम इसे और भी ज़्यादा ग्रो कर सकते हो और पावरफुल बना सकते हो। अब Luo Feng वो सारी बातें बहुत ही ध्यान से सुन रहा था और अब बबाता Luo Feng से कहता है कि तुम्हारे मास्टर ने तुम्हारे लिए एक स्पीड वेपन भी छोड़ रखा है जिसका नाम आर्क ब्लेड कटर होता है और ये एक बेसिक वेपन है तुम्हारे सोरिंग शटल की तरह ही, लेकिन तुम्हारे लिए सबसे ताकतवर हथियार वो शिप का टुकड़ा है क्योंकि ये अनडाइंग बैंक्स को भी हार्म कर सकता है और अनडाइंग बैंक्स को इसे तोड़ने के लिए भी मशक्कत करनी पड़ेगी और इसकी कीमत तुम्हारी सोच से भी कई ज़्यादा है और ये तुम्हारी ज़िंदगी से भी जुड़ी है क्योंकि अगर किसी को किसी डोमेन लॉर्ड की नज़र अगर तुम्हारी इस मेटल के टुकड़े पे पड़ी तो वो तुम्हें मार देगा। अब Luo Feng ये सुनकर उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगता है और कहता है कि सिर्फ एक मेटल के टुकड़े के लिए इतना सब। और फिर लास्ट में हमें उस मेटल के टुकड़े का नाम बताया जाता है जो कि हाइब्रिड कॉपर एसेंस होता है। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। अगर आपने इस पर 500 लाइक्स वो भी 24 आवर्स में ले आए तो मैं कल हो सकता है तीन वीडियो डाल दूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।